Hey guys, welcome to muskaan's kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ काले चने की एक बहुत ही अमेजिंग सी टेस्टी सी सब्ज़ी, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में और rice के साथ तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने काले चने को रात भर भिगो के रखा हुआ था। अब इसके बाद इसे मैं क्लीन करके cooker में चार से पाँच सीटी आने तक बॉईल करूँगी, या आप अपने हिसाब से सीटियाँ लगा सकते हैं इसमें, क्योंकि कभी-कभी कोई चने बहुत जल्दी गल जाते हैं, तो इसका ध्यान रखिएगा। तो चलिए, जब तक हमारे चने बॉईल हो रहे हैं तब तक हम ग्रेवी की प्रिपरेशन कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे चार से पाँच मीडियम साइज़ के प्याज को ग्राइंडर में पीस लिया है, इसका एक पेस्ट बना लिया है। ये देखिए, यहाँ पे ये अच्छा सा पेस्ट यहाँ पे रेडी हो गया है। अब इसे मैंने एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है। फिर सेम ग्राइंडर जार में मैंने यहाँ पे एक दूसरा पेस्ट रेडी किया है ginger garlic और green chilli का, जिसे हम बहुत ही एंड में यूज़ करेंगे। तो बस यहाँ पे मैंने इसको ग्राइंड करके साइड में रख लिया है। अब इसके बाद देखते हैं हमारे जो चने हैं वो बॉईल हो गए हैं कि नहीं। तो ये देखिए, यहाँ पर लगभग नाइन्टी परसेंट तक चने जो हैं बॉईल हो चुके हैं। नाइन्टी परसेंट तक इसलिए किया है मैंने क्योंकि इसे हमें मसालों के साथ भी एक सीटी लगानी पड़ेगी, जहाँ पे जो बची हुई कुकिंग है वो हो जाएगी। तो बस cooker मैंने खाली कर लिया है और यहाँ पे मैंने ऑयल गरम करके यहाँ मैंने tadaka लगा के जो अनियन का पेस्ट था वो ऐड कर दिया है। यहाँ ये मैंने थोड़ा सा रिकॉर्ड करना भूल गई थी, इसलिए मैंने जो सारा कुछ है ना वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है कि मैंने कौन-कौन सा tadaka यूज़ किया था। तो बस जैसे हमारी प्याज ऐसे फ्राई हो जाए उसके बाद मैंने इसमें मसाले ऐड किए हैं। मसालों में धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और garam masala. बस इसके अलावा मैंने इसमें कुछ भी यूज़ नहीं किया है। उसके बाद इसको थोड़ा सा हमें sauté करना है और ऐसे कुक करना है। फिर जैसे ही हमारे मसाले पक जाएं और थोड़ा-थोड़ा ऑयल रिलीज़ होने लग जाए, उसके बाद मैंने इसमें जो बॉइल्ड चने हैं ना वो ऐड करे हैं और थोड़ी देर के लिए इसको mix करना है। फिर जो बचा हुआ जो चने का जो पानी था वो पूरा ऐड करेंगे। और इतना करने के बाद लास्ट में ये जो मैंने ginger garlic और green chilli का पेस्ट बनाया था ना वो इसमें ऐड करना है और इसे लगभग पाँच मिनट तक हमें ऐसे ही ओपन करके कुक करना है। फिर इसको हमें एक सीटी लगा देनी है। यहाँ एक सीटी आ गई है, तो चलिए हम लिड को ओपन करके देखते हैं। तो बस हमारी ग्रेवी रेडी है। अब इसे हमें सर्व करना है। ये आप rice के साथ यूज़, rice के साथ सर्व करिए या रोटी के साथ सर्व करिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। मेरा तो ये बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है। तो गाइस, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है, मेरी वीडियोस पसंद आती हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करिए। Thank you, thank you for watching, bye bye.